केंदर सरकार की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया और कुछ मैडिसन और कफ सिरफ पर बैन लगा दिया गया है ये कौन से कफ सिरफ है और कौन सी मैडिसन है और क्या इनका अल्टरनेट मार्किट में मौजूद है इस पर बाठचीत करने के लिए हमारे साथ दो सेनिय डॉक्टर मौजूद हैं, डॉक्टर अमनप्रीज जी हैं, साथी साथ डॉक्टर मुनिश गुपता जी हैं, पहले डॉक्टर अमनप्रीज जी से बात कर लेते हैं. सर कौन-कौन सी medicines हैं जो ban की गई है और इसके पीछे आपको क्या कारण लगता है देखिए ये 14 FDC है FDC का मलदब है Fixed Drug Combination जो unethical तरीके से drugs को combine करके और कफ सीरप बना कर market में बेचा जाता था बहुत अच्छा step है कि केंदर सरकार ने ये कुछ Fixed Drug Combination जो mainly upper respiratory tract infection में या खांसी में जैसे codeine सीरप है और कुछ और ingredient है जो जिनका manufacturing के time proper तरीके से उन combination को तियार नहीं किया जाता था तो इसलिए सरकार ने इनको ban किया गया है तो पिछे अभी recently February-March में अफरिकन कंट्री में गेंबियागर के कंट्री है जहां शुरुआत यह हुई कि 66 बच्चों में acute renal failure है या kidney failure हुआ तो जब CDC जो American agency है उन्होंने अचानक 66 बच्चों की मोत के बाद इसको investigate किया तो उसका यह में कारण एक कफ सीरप पे जाकर उन्होंने अपनी जहांच but में एक पाया गया जो सभी बच्चों को दिया गया था तो वो भी बैन हुआ है वो तो बैन था ही फिर आगे उन्होंने फर्दर इन्वेस्टिगेट किया तो जो एक उसका कफ सीरफ फॉर्मुला होता है उसमें एक इंग्रीडियंट होता है D.E.G या वो एक तरह ऐसे अल्कॉहल एल्कॉहल पॉइंट बोल सकते हैं एल्कॉहल फॉर्म होती है D.E.G तो उसको उसके अंदर कंटामिनेशन हो गया था तो बट एक पर्टिक्लर कंपनी ने यहां से एक्सपोर्ट कर दिया और उसका रूल्स और रेगलेशन से नहीं बन पाया था तो अब उसी संदर्ब में य यह ड्रग कॉंबिनेशन या कफ सीरफ जो दडले से बन रहे थे इंडियन मार्केट में इसलिए इनको बैन किया गया है और आगे इनके मैनुफेक्चरिंग के टाइम ज्यादा सकती से उसको मॉनिटर किया जाएगा बिलकुल ज्यादा सकती के साथ मॉनिटर किया जाएगा कई बार हादसे देखने को मिलते हैं और कुछ ऐसे कफ सीरफ के अंदर जो प्रोड़क्ट हैं वो इस्तेमाल किया जाते हैं जो स्वास के लिए अच्छे नहीं होते डॉक्टर मुनिश गुपता जी है हमारे साथ कौन-कौन से सर मैडिसन्स हैं जो इस बार बैन किये गए है और इसके पीछे का खास कारण आपको क्या लगता है जैसे कोडीन पहले भी बैन था जो कि हम कफ सीरफ में काफी यूद देखते थे और इनकी एडिक्शन भी हो जाती थी उसके बाद जैसे जैसे एडवांसमेंट होई फोल कोडीन नाम से सिंथेटिक कोडीन जो आता है वो वैसे जब जैसे जैसे रिसर्च बढ़ती है तो नए नए सॉल्ट आ जाते हैं तो हरकोई यह सोचता है कि हमें नई दवाई लेनी चाहिए पुरानी दवाई अच्छी नहीं थी शायद इसले बंदू असर नहीं कर रही थी पर ऐसर नहीं है पुरानी दवाईयां भी अच् किया है उसका बैन करने का यही रीजन है कि दोनों का कुछ अच्छा इफेक्ट नहीं देखा गया है साल्बूटबूल और थोड़ी सास की दवाई है टेबलेट और इनेलर दोनों फॉर्म में आती है ब्रोमोहेक्जिनेक माइकॉलिटिक है कफ सिरप की फॉर्म के साथ आता है दोनों का कुछ इफेक्ट जादा नहीं मिला है और दोनों ने जब कंबाइन करके मॉलिकूल भी स्टेबल नहीं रहा मतलब वो टेबलेट फॉर्म में आया है तो यह दोनों स्टेबलिटी और एडिक्शन्स और साइड इफेक्ट्स देखते हुए ही सरकार ने बैन करे है और मेरे कॉर्डिंग अच्छा decision है अल्टरनेट इनका मौझूध है मार्के एफेनिटली देखो सरकार ने बैन करे है बहूत सोष समझ के और अच्छा decision है डेफिनिटली इनका औरनने मौझूध है पेशन्ट को या किसी भी नॉर्मल पबलिक को टेंशन्न लेने वाली बात नहीं है कि अब कफ खासी कैसे ठीक होगी या अपर रेस्पेटिट ट्रैक्ट इंफेक्शन कैसे ठीक होगे या दर्थ की गोली जैसे निमू स्लाइड है वो पहले भी बेहन थी आज दुबारा उन्होंने प्रॉपर आर्टिकल के थूप बेहन करी है जिससे संबंदित जो दवाईयां है या कफ सीरफ है उन्हें बेहन किया गया है विको जो अपर रेस्पेटिट ट्रैक्ट इंफेक्शन हैं जो की कॉमनली हो जाती है सोर थ्रोट के साथ हमें गले में दर दिया खासी या जुकाम के साथ आती है उनके रिलेटेट जो मेली दव जाई है कि यह कॉम्बिनिशन नहीं बिकेंगे इंडियूजली और उससे अच्छी दवाईयां अवेलेबल है विद प्रेस्क्रिप्शन मिलनी चाहिए और हां ओवर दा काउंटर तो स्पेशली बैन होनी चाहिए इसलिए यह आर्टिकल निकाला है प्रॉपर एक बहुत अ आप डॉक्टर के पास जाएं चेक अप करवाएं और उसी के बाद दवाई लें बहुत सारी दवाईयां हैं जो मेडिसन्स हैं वो बैन की गई हैं कफ सीरफ हैं वो बैन किये गई हैं क्योंकि उससे कई बार नुकसान देखने को मिला है शरीर का और तमाम जो डॉक्टर का एक पैनल था उनसे हमने बादचीत की डॉक्टर अमनप्रीद जी डॉक्टर मुनिश गुपता जी और उन्होंने जानकारी दी और सरकार के इस पैसले को एक अच्छा कदम बताया आप देख रहे हैं न्यूज 18 हर्याना मैं हूँ आपके साथ हिमान शुनारण